इस भारत में स्वदेशी तंत्र स्थापित होगा, स्वदेशी अर्थव्यवस्था स्थापित होगी, स्वदेशी न्याय व्यवस्था स्थापित होगी, स्वदेशी चिकित्सा व्यवस्था स्थापित होगी, स्वदेशी शिक्षा व्यवस्था स्थापित होगी। इस भाव के साथ माननीय मोदी जी को Bharat Swabhiman ने अपनी शर्तों पर, अपने मुद्दों पर समर्थन दिया है। आप इससे सहमत हैं? समर्थन मुद्दों पर देना चाहिए ना? सहमत हैं इससे? यदि ये मुद्दे पूरे होते हैं तो हमारा समर्थन है। हमारा समर्थन मोदी जी को मुद्दों के आधार पर है। यह बात अपने मूल तत्व में रखनी। Bharat Swabhiman एक गौरवशाली संगठन है, इसकी अपनी संप्रभुता है, इसका अपना वर्चस्व है। और मुझे जो बड़ा अंतर दिखाई दिया कांग्रेस और नेताजी की विचारधारा में, वो यही था। कांग्रेस भी स्वतंत्रता चाहती थी, परंतु वो टुकड़ों में चाहती थी। कांग्रेस स्वतंत्रता चाहती थी, वो पॉलिटिकल स्वतंत्रता चाहती थी, परंतु नेताजी एक मुश्त अनकंडीशनल भारत की स्वतंत्रता चाहते थे और चाहते थे कि भारत की स्वतंत्रता स्पिरिचुअल फ्रीडम हो, आध्यात्मिक स्वतंत्रता हो, जहां विकास के सभी रास्ते, सभी मायने खुले हुए हों। बस परम पूज्य स्वामी जी महाराज, और यदि नेताजी की मैं कहीं विचारधारा की बात करूं तो बस आपको सारी चीजें मिलती हुई दिखाई देंगी। नेताजी कह रहे हैं कि मुझे पूर्ण स्वराज चाहिए। स्वामी जी क्या कह रहे हैं? बोल तो दो, क्या कह रहे हैं? मुझे पूर्ण स्वराज चाहिए। नेताजी कह रहे हैं मुझे अखंड भारत चाहिए। स्वामी जी महाराज क्या कह रहे हैं? मुझे अखंड भारत चाहिए। स्वामी जी महाराज कह रहे हैं कि मुझे प्राणपन से राष्ट्र की सेवा करना, ऐसे भारत के नागरिक चाहिए। यही बात नेताजी बार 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 कह रहे हैं कि भारत का प्रत्येक नागरिक इस राष्ट्र के लिए प्राणपन, इस राष्ट्र के लिए do or die इस सिचुएशन में जीने और मरने के लिए तैयार हो, ऐसे भारत के नागरिक हों, ऐसे भारत के युवा हों। यह संदेश नेताजी सुभाष चंद्र बोस का था। नेताजी सुभाष चंद्र बोस भारत को प्रोग्रेसिव भारत बनाना चाहते थे, भारत में इंडस्ट्रियलाइजेशन करना चाहते थे। बस वही वही बात पूज्य स्वामी जी महाराज कह रहे हैं कि भारत विकास के पथ पर दौड़े। नेताजी चाह रहे थे कि स्वदेशी स्वभाषा का स्वाभिमान हो, जैसे जापान, जैसे जर्मनी आगे बढ़ा अपनी भाषा को आगे रखकर, अपनी तकनीक को आगे रखकर, वैसे ही भारत बढ़े। और उसी बात को लेकर पूज्य स्वामी जी महाराज अपनी बात को कह रहे हैं कि भारत में भी स्वदेशी स्वभाषा का तंत्र स्थापित हो।
और एक बात जो विशेष रूप से मैं इन चित्रों को देख रहा हूं, दाईं ओर बाईं ओर सभी चित्र लगे हुए हैं और मेरे बिल्कुल दाईं ओर एक चित्र लगा हुआ है नेताजी सुभाष चंद्र बोस का। उस चित्र में आप स्पष्ट देख सकते हैं बहन लक्ष्मी सहगल, जो रानी लक्ष्मीबाई बटालियन की चीफ ऑफ कमांडर दिखाई दे रही है। बस वही बात जो नेताजी चाह रहे थे कि महिलाओं का सशक्तिकरण हो, उन्हें भी शक्ति सौंपी जाए और बराबर की शक्ति सौंपी जाए, वही कार्य परम पूज्य स्वामी जी महाराज कर रहे हैं। महिलाओं को अग्रणी रूप भूमिका दे रहे हैं, उन्हें शक्ति प्रदान कर रहे हैं। महिलाओं के सशक्तिकरण को लेकर सबसे बड़ी यदि आज कोई आवाज है तो परम पूज्य SWAMI RAMDEV जी महाराज की है। महिलाओं का सशक्तिकरण हो और एक बात जो सब उनमें समान लगती है, उनके अनुगामी के रूप में स्वामी जी महाराज स्वीकार कर रहे हैं, और वह बात है समझौतावादी नहीं होना। बहुत से लोग थोड़ा सा दबाव पड़ता है समझौता कर लेते हैं, चार पुलिस वालों का सस्पेंशन करो, परंतु समझौता हो जाए जब पता चल जाए कि दबाव बढ़ गया है, समझौता कर लो, चलो दो आदमी छुट्टी पे चले जाएंगे तो कोई बात नहीं है, समझौता कर लो। परंतु स्वामी जी महाराज समझौतावादी नहीं है। चार जून का आंदोलन, उस रात की बर्बरता आप सबको याद है। महिलाओं के ऊपर किस प्रकार की क्रूरता हुई, बहनों और बुजुर्गों को, युवाओं को, बच्चों को किस प्रकार निर्ममता पूर्वक इसी दिल्ली पुलिस ने मारा था, पीटा था, परंतु हमने समझौता नहीं किया था। हमें कहा गया था समझौता कर लो, हमने समझौता नहीं किया। उन्होंने कहा हजारों करोड़ रुपए ले लो, पतंजलि योगपीठ की सभी संस्थाएं बना लो, प्रत्येक जिले में, प्रत्येक प्रांत में पतंजलि विश्वविद्यालय खोल लो, इस देश के साथ गद्दारी कर लो, देश के काले धन की बात ना करो। स्वामी जी महाराज ने कहा सब कुछ कर सकता हूं परंतु देश के साथ गद्दारी नहीं कर सकता। यह भारत, यह भारत का स्वाभिमान है। प्राण दिया है नहीं दी कभी देश की माटी है, प्राण दिया है नहीं दी कभी देश की माटी है। यह भारत का जो मूल तत्व है, वह वर्चस्व, वह पराक्रम पूज्य स्वामी जी महाराज के भीतर है। ऐसा साहसी नेतृत्व हमें मिला है जिन्होंने समझौतावादी होना नहीं सीखा है। नेताजी सुभाष चंद्र बोस यहां से चले गए, जर्मनी से मिले, जापान से मिले, बाहर की शक्तियों से का साथ लिया, परंतु समझौता स्वीकार नहीं किया। ऐसे भारत का नवनिर्माण करने का हमने संकल्प लिया है। आज वीर सुरेंद्र साय का भी जन्मदिन है। आज Odisha की इस पावन माटी ने दो दो वीर सपूतों को जन्म दिया है। आज के दिन 1809 में पैदा हुए वीर सुरेंद्र साय, अठारह सौ चौरासी में उनका देहांत हो रहा है और अठारह सौ सत्तानवे में 1897 में नेताजी सुभाष चंद्र बोस पैदा हो रहे हैं।
नेताजी सुभाष चंद्र बोस की उपस्थिति से भारत का गौरव कितना बड़ा है। उन्होंने भारत को कभी भारत की स्वतंत्रता को स्वीकार नहीं किया, अंग्रेजों के सामने ही नहीं पूरे विश्व के सामने ताल ठोक के कहा। और यही नहीं, अपनी आर्मी बनाई, अपना रेडियो सेंटर बनाया। आज हम अपने कार्यकर्ताओं को कहते हैं कि आपको प्रचार प्रसार करना है, अपने गली में प्रचार प्रसार करना है, अपने वार्ड में प्रचार प्रसार करना है, अपने प्रखंड में, अपने ग्राम में ग्राम समिति बनानी है। लोग कहते हैं जी संसाधन कहां से आएंगे, कहां से संसाधन आएंगे? अरे पूज्य स्वामी जी महाराज तो आपको संसाधन भी दे रहे हैं। अरे उस वीर शिरोमणि सुभाष चंद्र बोस को देखो, जिसने बर्लिन में जाकर इंडिया सेंटर को स्थापित किया, जिन्होंने बाहर जाकर भारत का रेडियो स्थापित किया, बाहर जाके आर्मी स्थापित की। करने वाले व्यक्ति को कोई रोक नहीं सकता। आप, मैं अकेला ही चला था जानिबे मंजिल मगर, और लोग आते ही गए और काफिला बनता गया। आप चलना शुरू करो, लोग आपके साथ जुड़ेंगे और एक बड़ा काफिला बन जाएगा। हार नहीं मानूंगा, ठार नहीं ठानूंगा, काल की कपाल पर ताल मैं बजाऊंगा। इस भाव के साथ काम करने की आवश्यकता है।